बरेली में फर्जी सीमो बनकर एक व्यक्ति से लाखों की ठगी को अंजाम दिया गया वादी यूबक को अपने साथ हुई ठगी का पता बीटी 23 अगस्त को चला जब पुराना केस खुलने को लेकर उसके पास स्रीयो ऑफिस के नाम से फर्जी कॉल आया सब कोने पर उसने पुलिस से पुरे मामले की सिकायत की और बताया कि एक साल पहले उनके साथ दो लाख बीस हजार की ठगी हो चुकी है पुलिस ने पुरे मामले में ज्राज करते हुए दो लोगों को गरफतार किया है वहीं मामले मे आगे की कानूमी कारवाई की जा रही है एक फर्जी CMO ग्रफतार हुए है क्या मामला है किस तरह से ये पूरा ठगी का रैकर चलाते थे देखिए इस पूरी ठगी के घटना में टपस पष्ट हुआ जब जियांग 23 अगस्त 2004 को एक बैक्ति के द्वारा जो कि अपने हाग को CO IO OFFICE से बता रहा था उसके द्वारा एक राजंदर सक्सेना ना पक्रेक्ट के पास पॉल आया तो जब उनको शक हुआ कि ये शायद CO OFFICE से इप नहीं है तो उनोंने पुलिस को संपर्ख में किया और जब पुलिस के द्वारा पूरी घटनाकरम की जाच की गई तो उससे इस साथ कोई ठगी हो पुलिस द्वारा जांच में पाया गया कि पिछले वर्ष 20 नवंबर 2023 को जो कि वादी है उनके पुत्र का किसी बिमारी से दिहांत हो गया था तो जब वो बिमार थे और गंभी गटना के लगबग 3-4 दिन बाद उसी क्लिनिक के डॉक्ट डॉक्टर सोमपाल द्वादी से संपर्क किया है कि आपके विरुद आपके बेटेके विरुद्ध और आपके पत्निए विरुद्ध एक थाने में एफायर हो गई है। और उस एफायर का गुए है कि आप ही के दौड़ा इंजक्शन देकर आपके बेटे को मार दिया गया है। तो यह जब डॉक्टर सूमपाल के द्वारा इस तरह की बात वादी को बताई गई तो वो घबरा गए और मामले को रफ़ा रफ़ा करने के लिए उन्होंने डॉक्टर सूमपाल को इस ठगी के उपरां लगबख दो लाक बीस हजार रुपे उन्होंने ट्रांजक्ट कर दिये दे दिये थे, दो लाग बीस हजार की ठगी उनके साथ हो गई थे, उनको लगा कि दो लाग बीस हजार रुपे देने के बाद शायद उनका वामलब खटम हो गया है और वो यहां डॉक्टर सूमपाल से और यहां से किसी से कोई संपर्थ महीं रखना चाहते थे, तो पुरे एक वर्ष पुराना जो आपका केस था वापस ओपन हो गया है और डॉक्टर सूमपाल जो है उसको नौटरा पुलिस उठा कर ले गई है और आपको भी पूछता आज के लिए बुलाया जाया तो इस बार लगबग एक वर्ष के बाद वार्दी को यह सपस्ट हो गया कि मेर साथ यह दोपादड़ी ही हो रही है तो उन्होंने तुरंथ पुलिस को संपर किया सारी जानकारियां दी किस-किस नंबर से कॉल आया था इसमें चेत्रा दियारी प्रथन द्वारा अपने नेत्रत में एसोजी की टीम बनाकर जास परताल की जिसमें पाया गया कि इसमें वहीन लगधग दू अभियुकतों की अभी गिरफतारी हुई है जो गवादीद्वारा एफायर दी वही है उसमें टोटल चार नामजद है एक डॉक्टर सूंपाल है एक वेक्ति जिसकी गिरफतारी हुई वह अपने आपको स्रियों वदा था परजी सीमो जो निकला है और जिन वेक्तियों ने इनों ने जिन वेक्तियों से अपनी फरजी से बनवाई है वह हमारा वांचिक चल रहा है उसकी जल्ड किरफतारी की जाएगी और वह जो इसमें पर देने वाले और जिसके नाम पर यह फरजी सीम लीगी है उनके विरुद भी काने निकारवाई की कर लिए जाएगी और जो डॉक्टर सुम्पाल है उस गिरफतारी की पस्चार इस पश्ट होगा कि हमके दवारा के इस प्रकार के और भी फ्रॉड किये जाए हैं और मेरा भी आप लोगों के माध्यम से सभी को आग रहे हैं कि आप अपने माध्यम से लोगों को यह इनके जो फ्रॉड क्याने का लावा जो भी इनका दिंजरे आहा है, इनके द लारे जो कार इड़ा हैं, इनका लिएग्ट जो बैंके ट्रांजेक्शन नहीं की जो सीडिया है लिएलों को पुलिस लगाता काम कर रही हैं और बी जो दुलिस मेलेगी और आज इनके बढ़ार